अब एक जो वन डी एरे है तो उसको हमें function में पास करना है तो कैसे पास करते हैं? तो इसके दो तरीके हो सकते हैं। एक क्या कि एक तो हम पूरा का पूरा जो एरे है उसका होल मतलब हम पास कर दें function में, और दूसरा क्या है कि हम एक एक एलिमेंट उस एरे से लेके और इंडिविजुअली उसको पास करें। तो अभी क्या है कि हम देख रहे हैं पासिंग इंडिविजुअल एलिमेंट तो यहाँ पे हम ये जैसे सेम जैसे हमने function पढ़ा था वैसे है कि मतलब एक एलिमेंट लिया और उसको हमने पास किया। बाकी इसमें कुछ खास डिफरेंस है नहीं। फिर भी एक एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे एक एरे मैंने ले लिया, इसका जो साइज़ है टेन है, और यहाँ पे अब क्या है कि एक एक जो इसका जो एरे है, एरे का यहाँ पे मैं function कॉल कर रहा हूँ और उसमें क्या पास कर रहा हूँ, एरे ऑफ आई, मतलब इंडिविजुअल एलिमेंट जो यहाँ से ज़ीरो वन टू ये सारा इंडिविजुअल हम पास कर रहे हैं। यानी कि सेम अगर यहाँ पे जब ज़ीरो है तो यहाँ पे एरे ऑफ ज़ीरो क्या होगा, ज़ीरो पास हो जाएगा, function कॉल हो जाएगा। उसी तरीके से जब यहाँ पे आई वन हुआ तो वन वाला एलिमेंट पास हो जाएगा, टू हुआ तो टू, थ्री हुआ तो थ्री। तो इस तरीके से ये function हमारा पास होता जाएगा। और यहाँ पे मैंने एक function लिया और इसमें एक वेरिएबल ले लिया ए, और यहाँ पे अब क्या कर रहे हैं, मैं प्रिंट कर रहा हूँ कि रिसीव नंबर इज़, जो भी मतलब हमारा नंबर रिसीव हो रहा है तो उसको हम प्रिंट कर रहे हैं। तो ये क्या हो गया कि मतलब हम जो एक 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 जो है इंडिविजुअल जो एलिमेंट है हम एरे वाला लेके और उसको पास कर रहे हैं और फिर function में प्रिंट कर रहे हैं। तो इसमें और कुछ नहीं, बस यहाँ पे हम जिस तरीके से एक्सेस करते हैं उसी तरीके से हम प्रिंट कर रहे हैं। बाकी अब देखते हैं जो एक पूरा का पूरा जो एरे है वो हम कैसे एक साथ पास कर सकते हैं।